नमस्कार, जय हिंद। मैं हूं Raunak. Armed forces flag day की आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। पिछले एक हफ्ते से Red FM के बजाओ फॉर अ कॉज में हम कह रहे हैं we for veterans, और आज के हमारे स्पेशल गेस्ट हैं Commodore H P Singh. Commodore Singh केंद्रीय सैनिक बोर्ड के सेक्रेटरी हैं, जो arm forces flag day fund को मैनेज करते हैं। ये एक सर्विंग नेवल ऑफिसर हैं। इंडियन नेवी में अपने लंबे करियर में इन्होंने डिफेंस सर्विस स्टाफ कॉलेज और उसके बाद college of defence management attend किया। Indian navy ships I N S Vinash, I N S Talwar, I N S Tabar को कमांड कर चुके हैं। Red FM के स्टूडियो में आपका स्वागत है कॉमोडोर एचपी सिंह। नमस्ते, जय हिंद।
नमस्कार, बढ़िया, thank you.
कैसे हैं आप? हमारा स्टूडियो कैसा लगा सर आपको?
पहली विज़िट है मेरी, काफ़ी अच्छा लगा।
जी, thank you, thank you very much sir. आप अपना कीमती समय निकाल कर Red FM के स्टूडियो में आए। आज एक बड़ा स्पेशल दिन है, तो इस बारे में बातचीत करेंगे। जो लोग हमारी इस बातचीत को सुन रहे हैं और देख भी रहे हैं, पहला सवाल हम सब की तरफ से मैं यही पूछूंगा सर कि इतना फुलफिलिंग करियर आपका रहा है, अगर मैं हाइलाइट्स पूछूं तो जनरली आप क्या शेयर करते हैं लोगों से और इस वक्त क्या शेयर करना चाहेंगे?
मैं ये कहना चाहूँगा कि बत्तीस साल का जो मेरा करियर अभी तक नेवी में हुआ है, एक तो सीखते काफ़ी हैं कुछ आप, starting from a young officer as you grow, including command at sea and all.
जी।
And दूसरा है कि एक्सपोजर काफ़ी मिलता है, वेरियस डिफ़िकल्ट सिचुएशंस, कॉन्टीजेंसीज which आप करते हैं उसमें as a team, as a family when you are sailing on the ship.
जी, True,
And आजकल तो शिप्स वैसे भी आपने देखा है काफ़ी लंबे टाइम के लिए डिप्लॉय होते हैं।
Ji
So you learn a lot during all these phases. And also हम काफ़ी कॉन्शियस है इस बात से कि देश की जो हमारे ऊपर और देश के सिटीजन्स की एक ज़िम्मेवारी है, उन्होंने हमारे ऊपर एक फेथ रिस्पॉन्स जो किया हुआ है उसको हम भली भांति जानते हैं और बड़े उसको रिस्पॉन्सिबल वे से we try to you know do the job.
जी, जी, true. Thank you very much for sharing sir. आज एक ख़ास दिन है, सात दिसंबर, आर्म फोर्सेस फ्लैग डे। आज के दिन को आर्म फोर्सेस फ्लैग डे के रूप में मनाया जाता है। क्या सिग्निफिकेंस है सर, जो लोग सुन रहे हैं उनसे क्या शेयर करेंगे आप आज के दिन की?
सात दिसंबर जो है वो उन्नीस सौ उनचास से मनाया जाता है हर आ, साल हमारे देश में।
जी
This is basically to honour the brave soldiers who you know who laid their life border पे लड़ते हुए या आतंकवादियों के साथ, जैसे आपको पता है। सो, ये हर साल उनकी याद में हम मनाते हैं to honour them and also to salute the veterans.
जी।
और एक हमारा एक ट्रेडिशनल जो कनेक्ट है, बॉन्ड है between the citizen and the armed forces, उसको एनहेंस करने के लिए ये हर साल सात दिसंबर को हम ये दिन मनाते हैं।
जी जी sir, arm forces flag day fund, जहां हम we for veterans में देश की जनता से कंट्रीब्यूट करने को कह रहे हैं, उनसे अपील कर रहे हैं, वो क्या है और किस प्रकार इसे इस्तेमाल में लाया जाता है?
Armed Forces Flag Day Fund एक चैरिटेबल फंड है अंडर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस, जिनके जो चेयरमैन हैं वो ऑनरेबल रक्षा मंत्री हैं और वाइस चेयरमैन हैं रक्षा राज्य मंत्री।
जी। हम्म
इसमें पैंतालीस मेंबर्स हैं, जिसमें तीनों सेनाओं के प्रमुख भी शामिल हैं और other senior M O D officials भी हैं। So this is the organisation. और ये जो फंड है, जो इसमें इसका जो उद्देश्य है, जो एम है, वो है कि वित्तीय सहायता जो हम देते हैं एक्स सर्विसमैन को या वीर नारीज को, उनके डिपेंडेंट्स को, so that they can live a honourable life and those who are needy for the any welfare schemes.
जी। हम्म ji Ji sir. So arm forces flag day fund के ज़रिए कई हमारे पूर्व सैनिकों के वेलफेयर के लिए कई स्कीम्स चलाई जाती हैं। So if you can just tell our listeners about this, उन स्कीम्स के बारे में अगर आप बता सकें तो।
जैसा कि मैंने बोला कि Armed Forces Flag Day Fund जो है, this is used for the welfare of ex serviceman and their families.
hmm
इसके अंदर टोटल तेरह स्कीम्स हैं। दस स्कीम्स जो हैं वो इंडिविजुअल स्कीम्स हैं, जिसमें फॉर एग्जांपल पेनरी स्कीम है, मैरिज ग्रांट है, डिसेबल्ड ग्रांट है, ऑर्फन बच्चों के लिए ग्रांट है, मेडिकल ग्रांट्स हैं।
जी।
ऐसी दस स्कीम्स हैं।
हम्म
और तीन जो हैं वो इंस्टीट्यूशनलाइज स्कीम्स हैं, जो पैराप्लेजिक सेंटर हैं किरकी और मोहाली में, हमारे वॉर मेमोरियल हॉस्टल्स हैं छत्तीस पूरे देश में, चेशायर होम्स हैं लखनऊ, देहरादून में।
जी। जी।
तो इन सब को जो हम फंडिंग देते हैं, ये सारा जो पैसा है उस तरह इसको यूटिलाइज़ किया जाता है।
जी।
Just for the like I just want to say, like last financial year में हमने almost three ninety eight crore rupees for welfare of one point seven four lakhs veterans को हमने यूटिलाइज़ किया है।
Wow, amazing sir. Sir, We for Veterans के ज़रिए और इस कैंपेन के ज़रिए और arm forces flag day fund में अब तक बहुत सारे लोगों ने कंट्रीब्यूट किया है। हमारी इस बातचीत को सुनकर, वीडियोस को देखकर, इस कैंपेन के ज़रिए लोग जुड़े हैं। तो जो लोग इस वक्त सुन रहे हैं और देख रहे हैं, उनसे आप क्या कहना चाहेंगे?
uh, सबसे पहले तो मैं हर एक का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, चाहे वो इंडिविजुअल कंट्रीब्यूटर हो या फिर कॉरपोरेट या ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ा हो। और मैं ये कहना चाहूँगा कि हर नागरिक इस तरह एक्स सर्विसमैन के साथ जुड़ सकता है विद the contribution, चाहे जितना भी वो देना चाहें। और also I just want to say that ये जो कंट्रीब्यूशन दे रहे हैं लोग, वो अंडर इनकम टैक्स एक्ट के एटी जी के अंदर they can get the rebate also.
जी।
And जो कॉरपोरेट कंपनीज हैं वो भी सी एस आर एक्टिविटीज़ के अंदर इसमें कंट्रीब्यूट कर सकते हैं।
Absolutely, thank you, thank you very much sir. आप Red FM के स्टूडियो में आए, आपने बड़ी सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें शेयर करी। उम्मीद करते हैं जो लोग इस बातचीत को सुन रहे हैं और देख रहे हैं वो भी ज़रूर कंट्रीब्यूट करेंगे और अपने दोस्तों से, अपने रिश्तेदारों से, अपने ऑफिस के कलीग से, सबसे कहेंगे कि वो भी कंट्रीब्यूट करें। Armed forces flag day fund, इसका short form A double F D F dot G O V dot I N पर जाकर लॉग ऑन कर सकते हैं और कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। Commodore Singh, thank you very much, आप Red FM के स्टूडियो में आए। जय हिंद सर।
Thank you, जय हिंद।